दस गाँव जा रहे हैं एयरपोर्ट में और किसानों को उजाड़ कर सरकार कौन सा विकास करेगी? जो विकास करना चाहिए सरकार को, वो विकास तो कर नहीं रही है। जिधर देखो उधर नफरत के ठेकेदार बैठे हैं, जिधर देखो उधर नफरत के ठेकेदार बैठे हैं, हमारी मुल्क में हर सीट में और गद्दार बैठे हैं। करना छोड़ के बाबा सारस पकड़ रहे हैं, जिस जनता ने उसको जिताया है उसी से लड़ रहे हैं। चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है।
नमस्कार, BADLEGA BHARAT देख रहे हैं आप। इस वक्त आजमगढ़ ज़िले के गांव में हैं और यहाँ पे हम एक महिला से मिलने आए हैं जिनको देसी नेहा राठौर कहा जाता है। अब आप समझ गए होंगे कि मैं नीलम की बात कर रहा हूँ, जो खिरिया बाग का आंदोलन चल रहा है उसमें वो प्रमुख भूम- भूमिका निभाती हैं और अपने गीतों के माध्यम से जनता की आवाज़ को, अपनी आवाज़ को, किसानों की आवाज़ को बुलंद करती हैं। आजकल पूरे देश में Arif के और उसके Saras की इतनी चर्चा है कि चाहे वो विपक्ष के नेता हों, वो खुल करके अब मैदान में आ चुके हैं Saras को लेकर के, उसकी दोस्ती को लेकर के अब वो अपना बयान दे रहे हैं और कह रहे हैं कि क्या अब किसी को बचाना भी अपराध हो गया है, आखिर Arif के Saras को क्यों दूर कर दिया गया? क्योंकि नीलम किसान है और Arif भी किसान है। Arif ने हमें इंटरव्यू में बताया था कि हमें किसान है, तो हम Arif के उस तकलीफ़ को, दर्द को समझने आए हैं कि क्या देसी नेहा राठौर ने, जैसे वो तमाम मुद्दों पे कुछ मुद्दा होता है तुरंत गाना बना देती हैं, इस पर भी उन्होंने कोई गाना बनाया है क्या? तो यही सारी बात इनसे करेंगे और जानने समझने की कोशिश करेंगे। आपने देखा क्या Arif और Saras की कहानी?
हाँ, हमने देखा Arif और Saras की कहानी।
अच्छा, अभी तो उसको दूर कर दिया गया, Saras को चिड़ियाघर भेज दिया गया है।
हाँ। तो सरकारें है, या सरकार किसानों के साथ गलत कर रही है ना।
हम्म।
अब यह सांडों पर प्रतिबंध नहीं लगा रही है सरकार।
प्रतिबंध।
हाँ, प्रतिबंध उस उन पर नहीं लगा रही है, अब पशु पक्षी पर लगा रही है।
हम्म।
पशु पक्षी क्या बोल, अब अब वो सांड भी नहीं बोल पाते, वो भी तो गौ माता हैं, पशु पक्षी भी तो नहीं बोल पाते हैं कि वो अपनी दुख तकलीफ कहेंगे, हैं।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
तो यह गलत कर रही है सरकार।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, ये अ, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि Arif मुस्लिम है इसलिए ऐसा हो गया, या akhileshyadav उससे जाके मिल लिए इसलिए ऐसा हो गया, आपको क्या लगता है?
अरे भैया, हमको क्या ऐसी तो बात नहीं है कि किसी से मिलने से, किसी से मिलने से वो आदमी उसके उथुआ हो जाता है।
क्लोज करो। हम्म।
ये तो गलत सरकार की सोच है ना।
हम्म।
हाँ।
सरकार ने गलत किया।
हाँ, गलत तो बहुत किया है। अभी हम ही लोगों को देखिए, अब इतना गांव और दस गांव जा रहे हैं एयरपोर्ट में, और किसानों को उजाड़ कर सरकार कौन सा विकास करेगी?
हम्म। हम्म। हम्म।
जो विकास करना चाहिए सरकार को, वो विकास तो कर नहीं रही है।
हम्म।
जिधर देखो उधर नफरत के ठेकेदार बैठे हैं, जिधर देखो उधर नफरत के ठेकेदार बैठे हैं, हमारी मुल्क में हर सीट में और गद्दार बैठे हैं। तरक्की हो वतन की तो बताओ कैसे हो, यहाँ पर चोर ही बनकर चौकीदार बैठे हैं।
अच्छा, तो ये आंदोलन के दौरान आप गाना गाती हैं।
हाँ।
अच्छा, तो कैसा चल रहा है आंदोलन अभी आपका?
अभी तो हमारा आंदोलन भैया उसी तरह चल रहा है, अभी हमारे हमारे आंदोलन की कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
हम्म, सुनवाई नहीं हो रही।
हाँ। अभी D M S D M से वार्ता करने के लिए हम जा, जा लोग जाते हैं तो D M S D M से वार्ता हमारी विफल हो जाती है, सफल नहीं होती है।
हम्म।
डी डी एम साहब
तो सांसद उंसद ने तो कह ही दिया था कि अब कोई एयरपोर्ट वेयरपोर्ट बड़ा नहीं करना है, इंटरनेशनल फ़िलहाल रोक दिया गया है, फिर भी आप लोग यहीं पे डटी हुई हैं।
अरे तो सांसद जी कह दिए हैं ना, तो लिखित हमको तो नहीं दिए हैं कि आपके ज़मीन पर एयरपोर्ट नहीं बनेगा, कैसे हम लोग मान लें?
हम्म। हम्म।
अरे जब
मतलब आपको लगता है सांसद आके ऐसे बोल रहे हैं वो भी गलत हो जाएगा बात?
गलत हो, सांसद से हम यही कहना चाहते हैं कि हम लोगों को लिखित दिया दीजिए सरकार से, हम लोग आज ही धरना बंद कर देंगे।
हम्म।
आज जब तक सरकार हम लोगों को लिखित नहीं देगी, चाहे साल भर बैठना पड़े, चाहे एक साल बैठना, चाहे दो साल, हम लोग इस तरह बैठेंगे, अपने हक अधिकार के लिए लड़ेंगे।
चलिए हम लोग मुद्दे पे लौटते हैं जिसकी बात करने आपसे आए हैं।
हाँ।
Arif भी किसान है, आप लोग भी किसान हैं, तो इसी उद्देश्य से हम लोग बातचीत करने आए।
हम्म।
ये बताइए कि Saras को Arif ने घायल जब वो पड़ा था तो अपने खेत से लाया, उसकी सेवा किया, और अब Arif को, उसके Saras को दूर कर दिया गया, चिड़ियाघर भेज दिया गया कानपुर, और Arif को नोटिस भेजा जा रहा है। तो आप क्या मानते हैं, जो कहा जाता था पहले कि मारने वाले से ब-, बचाने वाला बड़ा होता है, तो अब कोई बचाएगा किसी को अगर उसको नोटिस the-, मिलेगी, मुकदमा दर्ज होगा?
ये तो गलत कर रही है ना सरकार।
हम्म,
अब उसका Saras जो है घायल हो गया और उसके ऊपर नोटिस आ गई, तो ये तो सरकार गलत कर रही है ना। वो पस, वो पस पक्षी क्या बोलेगा, क्या कहेगा?
गलत है,
अरे Arif तो एक भी किसान है,
किसान है Arif,
तो कोई जानवर कोई पालता है तो उसको क्या कोई मार दिया दे घायल हो जाए तो उसको नोटिस दिया जाए? ये गलत बात है।
हम्म, आपके हिसाब से गलत है।
हाँ।
तो आपने कुछ लिखा उखा है इस पे?
हाँ, हमने Saras पे एक चार लाइन का गीत लिखा है।
सुनाइए।
सांड पकड़ना छोड़ के बाबा Saras पकड़ रहे हैं, जिस जनता ने उसको जिताया है उसी से लड़ रहे हैं। मजदूर किसान के बाद अब इंसानियत कुचल रहे हैं, जिसने बचाया Saras को उसको नोटिस भेज रहे हैं। आह लगेगी Saras की तो बाबा तुम भी तड़प उठोगे, आह लगेगी Saras की तो बाबा तुम भी तड़प उठोगे। ऋषि मुनि ऋषि मुनि तो बच नहीं पाए, तुम कैसे बच पाओगे? लौटा दो Saras Arif को ये जनता कह रही है, धीरे धीरे सबके मन में चिनगारी सुलग रही है।
किस बात की चिंगारी?
मैं जनता से यही कहना चाहती हूँ कि ये चिनगारी क्यों सुलग रही है?
हम्म। हम्म।
तो सुनिए, सांड पकड़ना छोड़ के बाबा सारस पकड़ रहे हैं, यह काम बहुत गलत कर रहे हैं।
हम्म। बाबा जी काम गलत कर रहे हैं।
हम्म।
पकड़ना सांड को चाहिए था जो सड़कों पे है, जो खेतों में है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो रहा है, जो किसानों को कभी कभी मार भी दे रहा है, उसे पकड़ना चाहिए, उसे सही जगह रखना चाहिए, यही कह रही हैं आप।
हाँ, यही कहना चाहती हूँ कि अभी सरकारी रोड बना है, सांड छेक कर बैठे बैठे रहते हैं, दो चक्का चार चक्का लड़ जाती है गाड़ी, ये सब नहीं दिख रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक पशु एक पक्षी क्या बिगाड़ा है आपको जो इसको बंदी बना कर रखे हैं?
हम्म।
ये गलत बात है।
हम्म, नहीं करना चाहिए।
हम्म, नहीं करना चाहिए था।
अच्छा।
हाँ, हम तो यही कहना चाहते हैं सरकार को, यही भी हमारी विनती है कि सारस को छोड़ दीजिए, उसका सा, आ, Arif का सारस लौटा दीजिए।
हम्म। हम्म। Arif का सारस लौटा दीजिए।
हाँ।
अच्छा। अच्छा, आपका एक गाना बड़ा मशहूर है वो नड्डा जी वाला,
हम्म।
जो गाना आप गाती हैं अक्सर आंदोलन में, थोड़ा हमारे दर्शकों को वो सुना दीजिए।
चाय बेचने वाला?
हाँ।
चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है, इसी काम में हासिल उसे महारत बेच रहा है। रेल बिक गई, तेल बिक गया, बिका हवाई अड्डा, और सब कुछ बिकता देख के खुश हैं अपने जेपी नड्डा। और जनता महंगाई की मारी करती हाहाकार, कहाँ सोया है चौकीदार, कहाँ सोया है चौकीदार।
अच्छा, अब ये बात जैसे विपक्ष के तमाम नेता हैं, जैसे akhileshyadav हो गए, अखिलेश चले गए मिलने के लिए। अब अखिलेश कह रहे हैं कि मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई, जिसकी जिसका गुस्सा सरकार Arif से निकाल ले, उसके सारस को दूर करके। आप इसे कितना सही मानते हैं?
हम बहुत सही मानते हैं।
सही कह रहे हैं अखिलेश?
हाँ, सही कह रहे हैं, क्योंकि क्योंकि वो हमारी जो धरने की बात है, वो हम हमारी बात सदन में उठाए थे।
अच्छा। हम्म। उन्हीं की वजह से ऐसा हुआ। हम्म। हम्म।
हाँ, अखिलेश भैया उठाए थे हम लोगों की बात।
अखिलेश। अच्छा अच्छा।
हाँ,
और सारस से मिलने चले गए, Arif से सारस दूर हो गया।
ये तो गलत कर रही है ना सरकार ने।
सरकार गलत कर रही है।
हाँ।
अब तमाम लोग आवाज़ उठा रहे हैं, आज आपने भी उठा दिया, प्रियंका गांधी ने आवाज़ उठाया, संजय सिंह जो है आम आदमी पार्टी के सांसद, उन्होंने भी आवाज़ उठाया।
हम्म।
तमाम लोग कह रहे हैं, तमाम विधायक कह रहे हैं कि गलत हुआ, गलत हुआ, गलत हुआ। आप इसे कितना गलत मानते हैं सरकार के इस कदम को?
अरे भैया बहुत हम गलत, एक पक्षी क्या बिगाड़ा है, एक न बोलने वाला न चालने न कुछ कहने वाला, वो क्या बिगाड़ा है सरकार के, क्यों उसको इतना बड़ा दंड दिया जा रहा है?
हम्म। हम्म।
किसानों के तो ऊपर इतना जुल्म हो ही रहा है और पशु पक्षियों पर भी हो रहा है, सांडों पर गायों पर ये नहीं कोई प्रबंध लग रहा है, कट रही है, मर रही हैं, इनका नहीं कोई व्यवस्था कर रही है सरकार।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, एक चीज़ पे मैं आपसे और जवाब चाहूँगा, उसके बाद हम इस इंटरव्यू को क्लोज़ करेंगे। जैसे Arif ने एक घायल सारस को बचाया, उसे अब नोटिस मिल गई है, तो आपको लगता है कि अब कोई रास्ते में कोई घायल पड़ा रहेगा, उसकी मदद कोई करेगा? किसी जीव जंतु जो घायल पड़ा है, ये तो वन विभाग की जिम्मेदारी थी ना कि उसे खोजते, अपने क्षेत्र में वो देखते कि कहाँ पे कौन घायल पड़ा है, कौन क्या है, किस स्थिति में है। अगर कोई देख करके उसे अपने घर लेके आया और उससे इतनी बड़ी सज़ा मिल रही है, तो कल को कोई किसी की मदद करने को तैयार होगा?
अरे भैया कैसे मदद करी जब सरकार इतनी अंधी हो गई ना देखती है कौन गलत हो रहा है कहाँ सही हो रहा है, हैं? कैसे सब भरोसा करेंगे?
अच्छा, आप भी नेहा राठौर की तरह से खुल के गाना गाती हैं, सरकार से सवाल पूछती हैं। नेहा राठौर को नोटिस मिल गया, Arif को पक्षी को बचाने का नोटिस मिल गया, तो आपको डर नहीं लगता हमको भी कभी किसी दिन नोटिस मिल जाएगा?
देखिए भैया, हम अपने अधिकार हक अधिकार खातिर हम हम लोग लड़ रहे हैं, हमको डर नहीं लगता है। हम लोग कहाँ जाएंगे अगर हमको यहाँ से उजाड़ देगी सरकार तो कहाँ हम लोग जाएंगे? हैं? हमारे बड़े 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 बच्चे हैं, लड़कियाँ लड़के पढ़ रहे हैं। सरकार कहती है ना सबका साथ सबका विकास, हैं? अरे कैसा साथ कैसा विकास? अरे हम लोगों का ना साथ है और ना हम लोगों का विकास है। अरे पूंजीपतियों का साथ है, अडानी अंबानी का विकास है।
तो ये हैं नीलम, जिनसे हम लोगों ने बातचीत किया और इन्होंने Arif के Saras को लेकर के भी एक चार छः लाइन का एक गीत बनाया था, उसको भी सुनाया और इन्होंने कुछ और गीत सुनाए जो धरने के दौरान अक्सर ये गाती रहती हैं। Arif और Saras की दोस्ती के को लेकर के इस वक्त पूरी दुनिया में हंगामा मचा हुआ है और जो भी एक्ट वगैरह है 1972 का, उसको भी लेकर के लोग कह रहे हैं कि ठीक है, एक्ट तो अपनी जगह है, एक्ट किसी प्रेम से बढ़कर नहीं है, करुणा से बढ़कर नहीं है, दया से बढ़कर नहीं है, अपनत्व से बढ़कर नहीं है, इंसानियत से बढ़कर नहीं है। Arif ने एक घायल पक्षी को उठा करके अपने खेत से या कहीं किसी खेत से अगर उसे वो ले करके आता है और उसका देखभाल करता है, वो सही हो जाता है, वो उसे छोड़कर नहीं जाता। तो Arif भी कल एक वीडियो जारी करते हैं और कहते हैं कि आखिर इसमें मेरा क्या कसूर है, अगर ये सारी चीज़ें होती हैं मुझे क्यों नोटिस। तो तमाम चीज़ें हैं, हमने देसी नेहा राठौर से बातचीत किया। हमारी बातचीत आपको कैसे लगी, Arif और Saras की दोस्ती के बारे में आपका क्या कहना है, उसके बारे में भी आप हमें कमेंट करके बताइए। और एक चीज़ का और हमें आपके कमेंट की प्रतीक्षा होगी सवाल पर। एक सवाल है कि क्या आपको लगता है कि भविष्य में कभी Arif Arif और Saras मिल पाएंगे? ये बड़ा सवाल है, क्योंकि Arif Arif अपने गांव में है, घर पे है, और जो Saras है वो कानपुर के चिड़ियाघर में है, कई सौ किलोमीटर Arif से दूर हैं। तो आपको लगता है कि कभी भविष्य में क्या Arif और Saras एक हो सकते हैं? हालांकि लोग तो आवाज़ उठा रहे हैं, विपक्ष के नेता उठा रहे हैं, तमाम इस तरह के लोक गायक भी अब धीरे धीरे खुल के सामने आ रहे हैं। और एक चीज़ आज आ, मैंने महसूस किया है कि Arif क्योंकि किसान है, तो एक आ, किसान होने के नाते जो आवाज़ यहाँ से नीलम ने उठाई है, कहीं ना कहीं मुझे ये आवाज़ आगे चल कर के लग रहा है कि ये आवाज़ और बढ़ेगी, लोग सरकार से और गुहार लगाएंगे कि राजनीति से परे हट करके एक इंसानियत भरा निर्णय सरकार ले और कहीं ना कहीं Arif के Saras को लेकर के जो बात हो रही है कि Arif के Saras को लौटा देना चाहिए, सरकार उस पर विचार करे। आपको हमारी बातचीत कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, घंटी ज़रूर दबा दीजिएगा और अगर हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक या फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।